फाइव देखिए, कह रहा है कि एक समांतर चतुर्भुज A B C D A B C D में E और F क्रमशः भुजाओं ए बी और सी डी के मध्य बिंदु है। E क्या है? ए बी का मध्य बिंदु है और F क्या है आपका? सी डी का मध्य बिंदु है। दर्शाइए कि रेखाखंड AF और C E sorry E C A F और ये आपका ई सी विकर्ण BD को, विकर्ण BD को समत्रिभाजित करते हैं, यानी इसे तीन बराबर भागों में बांटते हैं, यानी कि यह बी क्यू पी क्यू और ये पी डी ये तीनों आपस में इक्वल होंगे, ये हमें दिखाना है। चलिए देखते हैं, हमारे पास दिया हुआ है ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, और यहाँ पे दिया है कि E और F क्रमशः भुजा ए बी और सी डी के मध्य बिंदु हैं। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि रेखाखंड रेखाखंड AF और EC विकर्ण BD को समत्रिभाजित समत्रिभाजित करते हैं, यानी तीन बराबर भागों में बांटते हैं। कौन? ये AF और ये आपका EC, ये दोनों मिलकर इस BD को तीन बराबर भागों में बांटते हैं। चलिए इसका प्रमाण देखते हैं। अच्छा, हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, ये दिया हुआ है। तो समांतर चतुर्भुज में हम लोग जानते हैं कि आमने सामने की भुजाएँ बराबर और समांतर होती हैं। तो यहाँ से ए बी बराबर होगा डी सी के तथा ए बी समांतर हो जाएगा डी सी के। ए बी डी सी के समांतर और बराबर हो जाएगा ना, बिल्कुल हो जाएगा। अब देखो इसके बाद मैं क्या करता हूं, ठीक है। अब चूंकि हमारे पास ये ई ए बी का मध्य बिंदु है और F जो है डी सी का मध्य बिंदु है, ठीक है, हमारे पास या सी डी का मध्य बिंदु है, सी डी या डी सी यही कुछ दिया हुआ है, ठीक है, हमारे पास यही ना दिया, सी डी दिया है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सी डी बोलो या डी सी बोलो। चलिए, तो हमारे पास दिया है कि चूंकि ई तथा F क्रमशः क्रमशः ए बी तथा सी डी का मध्य बिंदु है, तो अगर मैं इन दोनों में वन बाई टू से मल्टीप्लाई करता हूँ, one by two of A B और one by two of D C करता हूँ, तो इसके अनुसार हम लोग देख सकते हैं कि ए बी का आपका आधा ए ई ले सकते हैं, बिल्कुल, क्योंकि ये ई जो है ए बी का मध्य बिंदु है, तो ए बी का आधा ए ई भी हो जाएगा और आपका बी ई भी हो जाएगा। और डी सी का आधा, इस डी सी का आधा हम लोग इसको भी लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ना, किसको, सी एफ को, ठीक है, या एफ सी को, समझ गए ना। डी सी का आधा या एफ सी हो जाएगा, क्योंकि ई और F क्या है, ए बी और CD के मध्य बिंदु है इसलिए। अच्छा, और यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि ए बी समांतर है डी सी के, ए बी समांतर है डी सी के, तो हम लोग यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं कि यह ए ई भी समांतर हो जाएगा आपके एफ सी के, ए ई भी समांतर हो जाएगा एफ सी के। क्यों? क्योंकि हम ऊपर अभी देखे हैं कि ए बी समांतर है डी सी के, तो ये पूरा समांतर है, तो ये वाले और ये वाले भी तो समांतर हो जाएंगे ना। तो हम देख रहे हैं कि ए ई सी F इस चतुर्भुज को देखो, एक है ना सम्मुख भुजा का एक युग्म बराबर और समांतर हो जा रहा है। देखो ए ई एफ सी के बराबर भी है और समांतर भी है, तो इसलिए ए ई सी F एक समांतर चतुर्भुज हो जाएगा ना, समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, समांतर चतुर्भुज है। चलिए, तो ये जब आपका समांतर चतुर्भुज हो गया तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं कि आपका यह AF समांतर हो जाएगा, AF समांतर हो जाएगा किसके, EC के, AF समांतर हो जाएगा आपके EC के, हो जाएगा ना। चलिए अब देखते हैं, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं त्रिभुज ए बी डी में, यहाँ ए बी डी में, इस त्रिभुज में देख रहे हैं कि आपका ए बी डी नहीं, ए बी पी में चलो, ए बी पी में चलो, त्रिभुज ए बी पी में, इस त्रिभुज में क्या देख रहा हूं कि ई आपका ए बी का मध्य बिंदु है, ई ए बी का मध्य बिंदु है, ठीक है, और इस मध्य बिंदु से होकर जाने वाली ये जो रेखाखंड है, यानी मैं रेखाखंड की बात करूं, ये आपका ई क्यू की है ना, यह ई क्यू जो है समांतर हो जाएगा ए पी के। अब ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे पास ये पूरा समांतर है, क्योंकि हमारे पास ऊपर यहाँ पे मैंने दिखाया है कि ए ए F जो है ना समांतर है आपके EC के। तो यह पूरा इसके समांतर है तो ये भी तो समांतर हो जाएगा ना। तो हम देख रहे हैं इस त्रिभुज के अंदर ए बी पी के अंदर ई ए बी का मध्य बिंदु है और इनसे होकर जाने वाली जो रेखा खंड है एक दूसरे भुजा के समांतर है। तो तीसरे भुजा को समद्विभाजित करेगी ना, दो बराबर भाग में बांटेगी बांटेगी। तो इसलिए हम लोग लिख सकते हैं कि आपका बी क्यू जो हो जाएगा ना पी क्यू के बराबर हो जाएगा, या B Q equal to P Q हो जाएगा। कैसे होगा? तो लिख सकते हैं मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से, मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से हो जाएगा। चलिए इसी प्रकार हम लोग चलते हैं अब इस वाले त्रिभुज में, त्रिभुज डी क्यू सी में, इसमें आते हैं डी क्यू सी में। इसमें देखिए हम लोग देख रहे हैं कि आपका F जो है ना, F CD का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। अच्छा, इसमें जो पहला रिजल्ट हम लोग यहाँ लाए हैं ना, इसको समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है। अच्छा, ये आपका ई CD का मध्य बिंदु है और तथा यह आपका जो पी एफ हो रहा है ना, पी एफ ये समांतर होगा क्यू सी के। क्यों? क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि ये पूरा AF जो है ना समांतर है EC के, या पूरा समांतर है तो यह भी तो इसके समांतर हो जाएगा ना जी, बिल्कुल हो जाएगा। तो इस त्रिभुज में क्या देख रहा हूँ, ये मध्य बिंदु है और इनसे होकर जाने वाली रेखाखंड ये दूसरे भुजा के समांतर हो रही है, तो ये तीसरे भुजा को समद्विभाजित करेंगे ना, यानी कि यह इसके बराबर आ जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे लिख सकते हैं कि आपका यहाँ पर ये जो डीपी होगा ना वह PQ के बराबर हो जाएगा, यह डीपी PQ के बराबर हो जाएगा। ये भी उसी से हो जाएगा मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से, मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम से, ठीक है। अब इन दोनों समीकरणों से देखते हैं, समीकरण एक तथा समीकरण दो से PQ BQ के बराबर है और PQ DP के भी बराबर है, तो इसलिए यहाँ पे इन दोनों समीकरणों से हमें मिल जाएगा BQ बराबर PQ बराबर में DP। अतः कह सकते हैं यहाँ पर कि AF तथा EC विकर्ण BD को समत्रिभाजित करते हैं। समझ गए, यही नाम है साबित करके दिखाना था, तो हमने यहाँ पे इसे प्रमाणित करके दिखा दिया। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number.